Hello guys welcome to my channel Punjabiyoutuber Neelam. So कैसे हो आप सब लोग? I hope आप सब ठीक होंगे और मैं भी बिल्कुल ठीक हूँ। आज की जो वीडियो है वो मैं आ, बताने के लिए बता, बना रही हूँ कि आ, मैंने अपनी लास्ट वीडियो में आपको बताया था कि बहुत सारा ट्रीटमेंट लिया था बहुत सारे टेस्ट करवाए थे मैंने। आ, जब हम ट्राई कर रहे थे कंसीव करने का और नहीं हो पा रहा था है ना तब। सारे टेस्ट थे तो नॉर्मल बट अपनी तसल्ली के लिए हमने टेस्ट करवाए और जो सबसे बड़ा टेस्ट होता है एक लेडी के जो pregnancy से रिलेटेड कंसीव करने की जो एबिलिटी होती है ना, उससे रिलेटेड क्योंकि अगर उस टेस्ट में कोई प्रॉब्लम आती है ना तो उसको सॉल्व करना या उसको ठीक करना बहुत ज़्यादा मुश्किल हो जाता है। और कुछ लेडीज़ में infertelity की प्रॉब्लम उसी ही वजह से होती है। और मैंने बहुत लेडीज़ देखी भी हैं जिनमें वो प्रॉब्लम आती है। तो उस प्रॉब्लम को फाइंड आउट करने के लिए एक टेस्ट होता है एचएसजी नाम से टेस्ट होता है और ये बहुत ज़्यादा पेनफुल टेस्ट होता है। मैंने खुद करवाया है तो मैं सोच रही थी मैं अपना एक्सपीरियंस आप लोगों के साथ शेयर करूँ, क्योंकि मुझे वैसे कमेंट्स जो मैंने आईवीएफ और नॉर्मल नेचुरल pregnancy की वीडियो बनाई थी, उसमें किसी ने मुझे कमेंट किया था कि वो भी ट्राई कर रहे हैं, उनको भी नहीं कंसीव हो रहा है। तो मैंने सोचा उनके लिए भी हेल्प हो जाएगी, क्योंकि जब एक लेडी गो थ्रू करती है ना इन सब चीज़ों से तो उसको कोई नॉलेज नहीं होती। तो मैंने भी इसी तरह से ना, जब मैंने वो टेस्ट करवाना था, उससे पहले मेंटली प्रिपेयर होना बहुत ज़्यादा ज़रूरी था। तो मैंने भी इसी तरह यूट्यूब पे वीडियो सर्च की। तो मतलब मैं यही सोच रही थी कि अगर कोई लेडीज़ ये चीज़ें शेयर ही नहीं करे, शेयर नहीं करती तो हम जैसे लोगों को, हम जैसी लेडीज़ को कैसे हेल्प मिलती है ना उस चीज़ को समझने के लिए। इसी वजह से मैंने सोचा मैं अपना एक्सपीरियंस ज़रूर शेयर करूँगी। इंडिया की बहुत ज़्यादा लेडीज़ नहीं थी जिन्होंने एक्सपीरियंस शेयर किया था, इस वजह से मैंने सोचा कि क्यों ना मैं अपना एक्सपीरियंस शेयर करूँ। एक हिंदी में एक ही वीडियो मिली थी मुझे, तो मैंने उनकी वीडियो देखी थी, पर शायद वो भी फ़ॉरेन में रहती थी लेडी जिनकी वो वीडियो थी। तो अभी ना मैं आपको बताती हूँ एचएसजी क्या होता है और वो पूरा प्रोसीजर क्या होता है इस टेस्ट का, और मेंटली फिजिकली आप पे क्या इफ़ेक्ट पड़ता है उस चीज़ का। So guys HSG test firstly मैं बताती हूँ कि क्या होता है और किस लिए होता है। मुझे इसे प्रोनाउंस करना नहीं आता एक्चुअली, सो मैं यहाँ पूरा नाम इसकी फुल फॉर्म मेंशन कर रही हूँ। सो गाइस ये जो टेस्ट है ये बेसिकली ये ये टेस्ट क्यों होता है ना, ये टेस्ट होता है हमारी फेलोपियन ट्यूब्स को चेक करने के लिए कि वेदर these are open और there is a blockage in any of the fallopian tube अगर किसी भी दोनों, दो ट्यूब्स होती है, हमारी फेलोपियन ट्यूब्स होती है जो तो मैं यहाँ इमेज लगा देती हूँ ताकि आप लोगों को पता चल जाए कि फेलोपियन ट्यूब क्या होती है, अगर किसी को नहीं पता हो तो। और इनमें अगर ब्लॉकेज होगी, अगर दोनों में ब्लॉकेज है सो pregnancy कंसीव करना बहुत मुश्किल है। मैं तो इम्पॉसिबल ही कहूँगी बट अभी मेडिकल साइंस ने इतनी प्रोग्रेस कर ली है कि शायद उसे टैकल करना पॉसिबल होगा। बट अगर एक में ब्लॉकेज है तो भी हम कंसीव कर सकते हैं but with the help of few medicine या फ्यू ट्रीटमेंट तो फेलोपियन ट्यूब्स को चेक करने के लिए कि दोनों ओपन है या नहीं, ये टेस्ट होता है, जिसका नाम है एच एस जी इसको शॉर्ट फॉर्म में ही बोलते हैं। मुझे भी एच एस जी ही पता था, उस टाइम मुझे नहीं पता था पूरा नाम क्या होता है। सो, मैं भी अपनी रिपोर्ट्स भी साथ में लेके बैठी हूँ। सो, ये इसका पूरा नाम है। सो, ये जो संगरूर में मेरी डॉक्टर थी, उन्होंने सजेस्ट किया था मुझे और ये इस तरह का एक एक्सरा होता है। हाँ ये सीधा है। इस पर मेरा नाम भी, ये देखिए, <laughs> मेरा नाम भी मेंशन है। तो इस तरह का एक एक्सरा होता है जिससे पता चलता है कि ट्यूब्स ओपन है या नहीं। सो मैं अपना एक्सपीरियंस शेयर करती हूँ आप लोगों के साथ अभी कि स्टार्टिंग से एंड तक क्या हुआ, कितना पेन हुआ और क्या क्या करना होता है उसके लिए। सो, सबसे पहले जब मेरे डॉक्टर ने जो संगरूर में डॉक्टर थी उन्होंने जब सजेस्ट किया ना तो मैं बड़ी क्यूरियस थी कि क्या होता है क्या होता है। जो मैंने ना उस पर देखा यूट्यूब पे ही सर्च करके then मुझे पता चला कि ये क्या टेस्ट होता है और इसमें पेन कितना होता है प्रोसीजर क्या होता है ताकि मैं मेंटली थोड़ी प्रिपेयर रहूँ उस चीज़ के लिए। सो, सो, ना मैंने जब वीडियो देखी तो मुझे पता चला कि हाँ पेन होगा। और ये जो टेस्ट है ना ये आ, कुछ जगहों पे विद anesthesia भी किया जाता है। anesthesia दे के आपको मतलब बेहोश करके फिर ये टेस्ट होता है। बट हमारे यहाँ anesthesia वाला नहीं होता। और जब मैंने, क्योंकि जब मेरा टेस्ट होने लगा था, मैंने उनसे पूछा था कि इसमें मतलब आप बेहोश करके नहीं करते हो? तो मुझे जो कर रहे थे, मुझे, मेरा टेस्ट दो नर्स नर्स थी दो, उन्होंने किया था। मेन डॉक्टर ने नहीं किया था, क्योंकि जो मेरा, मेरी डॉक्टर थी, उनका हॉस्पिटल अलग था, वहाँ नहीं होता होगा शायद ये टेस्ट। तो उन्होंने एक अलग लैब में सजेस्ट किया था कि यहाँ से करवाना है आपको। तो आ, मैंने उनसे पूछा ना वो उन्होंने बोला कि फिर आप को आगे पीछे करने के लिए हम कैसे कहेंगे क्योंकि उसमें थोड़ा होता है इस तरह का वो मैं आपको बताऊंगी कि क्या कैसे हुआ।
सो, फिर मैं तो और घबरा गई कि anesthesia भी नहीं दे रहे दर्द भी इतना होना है क्योंकि मैंने वीडियोस देखी थी मैं मेंटली इतना तो प्रिपेयर होके आई थी कि दर्द होगा क्योंकि यहाँ anesthesia नहीं दे के ये टेस्ट करते। सो, हम ना सुबह सुबह का टाइम था मेरे हस्बैंड को बैंक जाना था तो उससे पहले हम आए थे गाड़ी भी थी बट मेरे हस्बैंड ने सोचा कि मतलब मार्केट में है ये लैब है जो कि गाड़ी फिर उनको उस टाइम इतनी चलानी भी नहीं आती थी। तो उन्होंने कहा कि खामखा फंस जाएँगे, गाड़ी लेके जाएँगे, खड़ी कहाँ करेंगे एंड ऑल तो उन्होंने वैसे बोला था, अगर तेरे बहुत ज़्यादा दर्द हो तो मुझे, मैं बाद में बाइक खड़ी करके गाड़ी लेकर आ जाऊँगा जब मुझे लेके जाना होगा। और उस टाइम कोविड का टाइम था ट्वेंटी ट्वेंटी में ये टेस्ट हुआ था मेरा। तो उस टाइम प्रिकॉशन सब लोग इतने ज़्यादा यूज़ करते मतलब अंदर ही नहीं जाने देते मेरे हस्बैंड को। तो पीछे ही लैब में जब हम गए सुबह खाना वाना खा के गए थे, नाश्ता करके गए थे और मतलब एंट्रेंस पे ही उनको वहीं पे जो भी साथ जाता है वहीं पे रोक लिया और सिर्फ मुझे ही अंदर जाने दिया था। और वेटिंग टाइम था वहाँ, जो वेटिंग एरिया होता है मैं वहाँ बैठी थी। और मुझे ना जब मैंने मतलब अपनी वो रिसिप्ट वगैरह दिखाई, रिसिप्ट नहीं सॉरी वो जो जिस पे लिखा हुआ था कि ये टेस्ट करवाना है या तो उसके बाद उन्होंने ना मुझे एक टैबलेट दी थी खाने के लिए। तो वो टैबलेट पहले खाई थी, उसके बाद शायद वो पता नहीं पेन किलर होगी या कुछ ऐसा ही होगा, है ना, तो वो खानी थी। उसके बाद वेटिंग टाइम था पंद्रह बीस मिनट वेट करना पड़ा। तो उसके बाद जब मेरा मतलब मेरी टर्न आई ना तो <laughs> मैं तो पहले ही बड़ा घबरा रही थी कि कैसे होगा कैसे होगा। तो <clears throat> दो नर्सेज थी, उन्होंने सबसे पहले जब हम, मैं रूम के अंदर गई, बड़ा बेसिक सा था, बहुत <clears throat> लेविश सी लैब नहीं थी, बहुत बेसिक सा, वैसे भी अंडर कंस्ट्रक्शन थी, बहुत सिंपल थी, बहुत ही ज़्यादा सिंपल। मैंने एक्सपेक्ट नहीं किया था ऐसा, वैसे मुझे लगा था अच्छा सा हॉस्पिटल होगा जहाँ पे <laughs> टेस्ट वगैरह होता होगा, बट बहुत ही ज़्यादा सिंपल सा था। और जो घर वाले कपड़े होते हैं नॉर्मल वैसे कपड़े ही पहने थे मैंने, सिंपल कुर्ता और प्लाजो वगैरह। तो जुलाई का टाइम था, गर्मी थी, गर्मी वाले कपड़े थे, है ना। तो उन्होंने बोला कि फ़र्स्ट चाइल्ड नहीं, पहले कोई बच्चा है आपके? तो मैंने कहा नहीं, तभी तो टेस्ट करवा रही हूँ। तो <laughs> नर्स ने बोला ऐसा नहीं होता, कई कई बार कईयों का कुछ प्रॉब्लम हो जाती है, दूसरा नहीं होता है, उस वजह से भी करवाते, बाद में प्रॉब्लम आ जाती है। तो मैंने कहा ओके। मैं ज़्यादा तो मैं ज़्यादा बोली ही नहीं, वहाँ पे कुछ बोल ही नहीं पा रही थी। तो उन्होंने एक वो टेबल था जिस पे पता नहीं <laughs> ऑपरेशन सा होता है ऐसा कोई टेबल था, और ऊपर उसके एक्सरे मशीन थी और लाइट थी, बल्ब लगा हुआ था। तो उस पर उन्होंने बोला कि अपने नीचे के सारे कपड़े रिमूव करके लेट जाओ। तो मैं लेटी, और लेटना ऐसा था कि नी नीज़ ऊपर करके और मैं पिक्चर लगा दूँगी, आप देख लेना। जैसे मतलब नॉर्मल डिलीवरी करते हैं ना, वैसे वाली पोजीशन में लेटे थे, लेटना था। और उन्होंने एक टूल होता है ना जो, वो इंसर्ट किया इन माई वजाइना। तो मैं तो यही सोच रही थी जैसे ना मेरा ऑपरेशन हो रहा है और मैं बेहोश भी नहीं हूँ, इस तरह की फीलिंग आ रही थी, बहुत घबराहट भी हो रही थी। बट मुझे ये था कि बस भगवान को ही याद करती रहूँ कि कुछ भी प्रॉब्लम ना हो। टेस्ट क्योंकि टेस्ट तभी इसीलिए करवा रहे थे, है ना, कि सब कुछ ठीक हो। तो उन्होंने वो टूल इंसर्ट किया, वो थोड़ा ऐसे खुल जाता है ऐसे, ताकि वो रास्ता जो होता है वो आप टूल देख लो तो ऐसे सीधा हो जाए, खुल जाए, है ना। तो वो डाला पहले, उसमें कोई पेन वगैरह नहीं हुआ मुझे, बट उसके बाद फिर उन्होंने ना कुछ लिक्विड इंसर्ट किया वजाइना में, और फिर कॉटन कॉटन वो लेके ना तो उसको क्लीन किया, पहले अच्छे से क्लीन किया, तब थोड़ा अजीब सा लग रहा था, है ना, काफ़ी लिक्विड ही लिक्विड ही कर दिया, मतलब उन्होंने मेरे कपड़े भी नहीं चेंज करने दिए, और मैं लेटी ना वो पीछे तक ऐसे आ रहा था वो जो लिक्विड था, और मतलब मुझे ऊपर वाले भी थोड़े मतलब लाइक जो कुर्ता था वो भी ऊपर करना पड़ा। तो उसके बाद उन्होंने ना बाद में मुझे जब मेन जो पार्ट था जो डाई इंसर्ट करते हैं ना वो अंदर, उस टाइम हिलने को मना किया था, बट ये था कि बिल्कुल उस टेबल के कॉर्नर कॉर्नर क्या बिल्कुल एज पे बोला हुआ था मुझे बिल्कुल आगे होने हो जाने के लिए, ताकि वो इंसर्ट करे, है ना। फिर मैं भी दिखाती हूँ कि वो एक टूल ऐसा होता है जो आपके अंदर इंसर्ट किया जाता है, पतली सी वो होती है एक रॉड टाइप, तो उसमें से पीछे से बहुत ज़ोर से वो डाई पुश की जाती है। और जब वो डाई पुश कर रहे थे ना, तब पहले एक बार कि मुझे आइडिया नहीं उन्होंने कितनी बार <laughs> डाली होगी, क्योंकि कई बार वो पिक्चर क्लियर नहीं आती है ना, एक्सरा क्लियर नहीं आता है, तो वो दो तीन बार करते हैं, तो वो एकदम से पेन हुआ है ना, बट उतना उतने लेवल का नहीं हुआ कि मैं सह ना पाऊँ, मतलब मैं दर्द से थोड़ा आह तो कर रही थी कि आ, ऐसे ऐसे है ना। तो उसके जो पेन है ना, मैं सच में अपना एक्सपीरियंस बता रही हूँ, मैंने जहाँ तक सुना था कि उस टाइम पेन बहुत ज़्यादा होता है कि सह नहीं पाते हैं, बट उस टाइम मेरे इतना पेन नहीं हुआ था कि मैं सह ना पाऊँ, मैंने उस टाइम सहा है ना, मुझे इतना ज़्यादा नहीं हुआ। बट हाँ चलो वो हो गया, ऊपर से क्लिक ही दो तीन बार हुई, शायद पहली बारी में नहीं वो क्लियर आया होगा, तो दो तीन बार क्लिक किया उन्होंने वो एक्सरा आगे पीछे होने के लिए। फिर वो कहते हैं अगर आपको anesthesia दे देते तो आप आगे पीछे कैसे हो पाते, आपको कैसे करते हैं ना, आपको शिफ्ट कैसे करते। तो I was like okay भी बस जो भी है जल्दी जल्दी कर दो। दस पंद्रह मिनट, शायद पंद्रह बीस मिनट लगाए उन्होंने पूरे प्रोसीजर में और कुछ टूल्स वगैरह जो यूज़ हुए, मैंने तो अपनी आँखें बंद कर ली थी, मैंने तो देखा ही नहीं। तो उस टाइम उन्होंने जब कर लिया, वो कहते हो गया। मैंने कहा चलो शुक्र है। तो अभी थोड़ा दर्द हुआ था मुझे, उतना दर्द हुआ नहीं था। मैंने कहा चलो शुक्र है हो गया। मैं तो ऐसे ही सुन रही थी इतना दर्द होता है, इतना दर्द होता है, इतना दर्द तो हुआ ही नहीं। तो उस टाइम ना फिर जो कॉटन वगैरह उन्होंने डाली, कहते हैं कि ब्लीडिंग भी होती है, बट मुझे उस टाइम नहीं हुई थी। तो उन्होंने बोला कि हाँ कपड़े पहन लो, हो गया। उसके बाद बाहर जो वेटिंग एरिया के वो स्टूल वगैरह होते हैं ना, उन्होंने थोड़ी देर बोला कि दस पंद्रह मिनट यहाँ लेट जाओ, अभी नहीं जाना है बाहर। तो वेट वेट कर रहे थे, रिपोर्ट का भी वेट करना ही था। फिर दस पंद्रह मिनट में लेटी रही। तो उसके बाद जब मैं बाहर गई तो मेरे हस्बैंड के पास उन्होंने बोला, मैंने कहा देखो मैं तो बहुत ब्रेव हूँ <laughs> मैंने तो सह लिया दर्द, और मेरे उतना दर्द हुआ नहीं था। मुझे लगा शायद इतना ही होता होगा, बट बहुत ज़्यादा होता है। वो मुझे बाद में पता चला कि क्या होता है क्या नहीं। शायद वो मेडिसिन जो वो टैबलेट की वजह से नहीं हो रहा था उस टाइम पे उतना। तो हम घर आए, वो बोल रहे थे कि गाड़ी लेकर आऊँ या चल देगी। मैंने कहा नहीं मैं ठीक हूँ, मैं चल दूँगी। तो वो रिपोर्ट ले ले ली मैं, हमने उनसे, और हम घर चले गए। वो मुझे छोड़ के घर, वो अपने बैंक चले गए। तो उन्होंने बोला कि सारा दिन रेस्ट करना, कुछ करना मत। मैं रेस्ट पे थी। और दो तीन दिन बाद मुझे ना इतना लाइक जैसे पीरियड्स के क्रैम्प होते उठते हैं ना, वैसे क्रैम्पिंग वाला पेन होता ना, वैसा पेन था। तो दर्द होने लग गया। और मतलब इतना ज़्यादा पीरियड्स वाला दर्द और वो दर्द बहुत ज़्यादा होता है, उससे पीरियड्स वाले पेन से बहुत ज़्यादा रहता है। तो ना मुझे आठ दस दिन दस दिन लगातार पेन रहा, लगातार मैं इतना ज़्यादा पेन रहा, मैं उठ भी नहीं पाती थी, मतलब मुझसे कुछ हो ही नहीं पाता था, इतना ज़्यादा पेन रहता। मतलब किसी को आइडिया भी नहीं है, है ना, कि मैंने सब कहते थे बच्चा कर लो, बच्चा कर लो, बच्चा कर लो। उन, उन किसी को आइडिया भी नहीं है कि हम हमने कितनी कोशिश की है कि हाँ कंसीव हो जाए, और इतना कुछ सहा है मेडिसिन खा के। मैंने एक वीडियो में बताया था ना कि वेट बढ़ा है, उस टाइम मैं नहीं बता पा रही थी कि इतनी मेडिसिन खाई है इसलिए वेट बढ़ रहा है। सब कहते थे मोटी हो रही है, मोटी हो रही है, इतनी मोटी हो रही है, ये वो, बट किसी को आइडिया ही नहीं था कि मेरे साथ भी, मैं भी किसी चीज़ से सफ़र कर रही हूँ, इतना कुछ सह रही हूँ, है ना। किसी को उस चीज़ से कोई मतलब ही नहीं था। सबको बस ये था कि ये तो कुछ कर ही नहीं रहे, तो ट्राई नहीं कर रहे हैं शायद भी, ये अपनी तरफ से कोई कोशिश ही नहीं कर रहे हैं। बट किसी को भी पता ही नहीं था कि इतना दर्द भी सह रही हूँ, इतनी मेडिसिन खा रही हूँ, डॉक्टर्स के इतने विजिट्स, दो दो तीन तीन घंटे वेटिंग टाइम रहता था, बैठे रहते थे मैं, मेरे हस्बैंड, कई बार वो भी बैठे रहते थे जब उस संगरूर वाले डॉक्टर के पास लुधियाना तो मैं अकेले ही जाती थी।
तो दस दिन तो इतना ज़्यादा पेन रहा ना, मैं बता नहीं सकती हूँ इतना ज़्यादा पेन। वो पेन सहना बहुत बड़ी बात थी। मैं मेडिसिन, मैं पेन किलर खा लेती थी, ठीक हो जाता था, थोड़ा बहुत काम कर लेती थी घर का, फिर फिर से दर्द, वो इतने दिन दर्द रहा। और फिर मेरे जो पीरियड्स है वो जल्दी आ गए थे उस महीने में, और आठ नौ दिन पीरियड्स लगातार चलते रहे। तो हमने डॉक्टर को कंसल्ट किया कि ऐसे, तो उन्होंने कहा कि वैसे कोई प्रॉब्लम नहीं है, कि कोई बात नहीं है, एक दो दिन वेट कर लो, अदरवाइज़ फिर हम देखते हैं कि क्या करना है क्या नहीं। तो वही बस मैंने सेवन्थ एट दिन एट्थ डे पूछा था, तो वेट किया तो ठीक हो गए थे पीरियड्स। बट इतने लंबे ही टाइम के लिए पीरियड्स चले और पीरियड्स में भी पेन उठा ही नहीं जाता था, इतना ज़्यादा पेन था, मैं बता नहीं सकती आपको कि कितना <laughs> ज़्यादा पेन था। उस दिन जिस दिन टेस्ट करवाया था उस दिन तो मैं बड़ी ऐसे थी कि हो गया टेस्ट, कोई इतना तो पेन हुआ ही नहीं था। बट उसके बाद जो पेन पूरा एक महीना मेरा ऐसे ख़राब हुआ दर्द की वजह से, उसके बाद तो मैं क्या ही बताऊँ। उसके बाद तो ना ये था कि इतना कुछ सह रहे हैं फिर भी नहीं हो रहा, तो आप समझ नहीं सकते उस चीज़ को कि या जिनके साथ ऐसे हुआ होगा ना, सिर्फ उन्हीं को पता है कि कितना मुश्किल होता है ये चीज़ को सहना। और फिर हमने वो रिपोर्ट दिखाने के लिए जब डॉक्टर के पास गए तो उन्होंने जब बताया ना कि नॉर्मल है, दोनों ट्यूब्स ओपन हैं, तो तब जाके तसल्ली हुई कि एटलीस्ट ट्यूब्स ओपन हैं, ये वाली कॉम्प्लिकेशंस तो नहीं है। बट मुझे ना वहाँ पे किसी ने और डरा दिया कि ये ट्यूब वॉश नहीं करवाते, वहाँ कोई नर्स ही थी हमारे बिल्डिंग में ही, नए आए थे वो, उन्होंने मुझे जैसे पूछा कि शादी को कितना टाइम हो गया, अभी बेबी नहीं है, ऐसे वैसे, तो वो अपने ही सभी you know अपना ज्ञान देते हैं। तो उन्होंने कहा कि मैं तेन मेडिसिन ला के दूंगी, तो वो खाई ये वो, तो कहते ट्यूबा तो नहीं वॉश करवाई हैं, मैंने कहा ट्यूब उसके बारे टेस्ट तो करवाया है मैंने, तो कहते नहीं करवानी सी, उसके बाद तो बच्चे होंगे ही नहीं, मतलब उसके बाद बच्चे होते ही नहीं हैं ये वो, और भी मुझे डरा दिया था। तो एच एस जी के बाद pregnancy होती है कि नहीं ये मैं फिर कभी बताऊंगी। आज की वीडियो बहुत ज़्यादा लंबी हो गई है, I am so sorry इतनी लंबी वीडियो बना देती हूँ मैं, बट ये मेरा एक्सपीरियंस था और मतलब मैंने जहाँ तक कोशिश कर सकती थी मैंने उतनी कोशिश की कि कंसीव हो जाए, कोई प्रॉब्लम ना हो, मतलब खुद को ही तसल्ली करवाने के लिए कि कोई प्रॉब्लम ना निकले हम दोनों में ही। तो इतना कुछ मतलब मुझे खुद को ही सहना पड़ा। सो गाइस, अगर आप में से भी कोई hsg test करवाने की सोच रहा है तो मेंटली फिजिकली आपको प्रिपेयर होना पड़ेगा इस चीज़ के लिए कि ये पेन होना ही है। और हमारे यहाँ पे मुझे नहीं पता बाकी स्टेट्स में क्या है, पर पंजाब में कोई anesthesia वगैरह नहीं देते हैं, वो वो वैसे ही नॉर्मल ही करते हैं ये टेस्ट और पेन होता है। कुछ लोगों को उस टाइम पे होता है और कुछ मेरे जैसों को बाद में बहुत ज़्यादा पेन होता है, क्योंकि जब वो पेन किलर का असर उतर जाता है, ख़त्म हो जाता है ना, तब बहुत पेन होता है, बहुत ज़्यादा। सो, ये थी गाइस मेरी आज की वीडियो। आई होप कि थोड़ी इन्फॉर्मेटिव रही होगी। अगर थोड़ी सी भी ठीक लगी हो तो प्लीज़ वीडियो को लाइक कर दीजिए और मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए। Thanks for watching this video. Bye bye.